हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको सूजी और मैदे के इतना सारा टेस्टी नाश्ता बनाऊंगा, आप देख के उपमा, इडली और डोसा को भूल जाओगे। देखिए इस तरीक़ा से सॉफ्टी सॉफ्टी सूजी के नाश्ता। चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। मैंने सूजी ले लिया हूँ, एक कप मैंने सूजी ले लिया हूँ। मैंने एक कप छोटा सा थोड़ा मैदा ले लिया हूँ। मैंने green chilli ले लिया हूँ और ढोंडा का ही टमाटर ले लिया हूँ। एक कप मैंने दही ले लिया हूँ इसमें। देखिए मैंने सूजी ऐड कर देता हूँ एक बाउल में। इसके बाद थोड़ा मैदा ऐड करनी है। अभी इसको मैदा ऐड करने के बाद इसको अच्छा तरीके से मिक्स कीजिए ताकि सूजी मैदा एक ही साथ में मिक्स हो जाए। इस तरीके से सूजी और मैदा को मिक्स कर लेनी है। उसके बाद अपन इसमें दही ऐड करते हैं। दही ऐड करने के बाद इसको थोड़ा सा मिला लीजिए। इस तरीके से मिलाने के बाद इसमें क्या है, पानी डाल दीजिए। थोड़ा इसमें भीगने सर का इसमें पानी ऐड करनी है। देखिए इसको पानी ऐड करने के बाद अच्छा से इसको मिला लेते हैं। इस तरीके से मिला लेनी है ताकि यह गाढ़ा ना बन जाए, तब तक इसको मिला लेनी है। देखिए अभी मैंने जो भी टमाटर बताया था इसको अच्छा से कटिंग करके इसको पेस्ट कर लेते हैं। थोड़ा खाने में ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी रहेगी। देखिए मैंने डोंडा का भी इसी में ऐड कर दिया हूँ। मैंने तीन पीस green chilli लिया था, ये भी इसमें ऐड कर देता हूँ, काफ़ी थोड़ा तीखा रहेगी। तो देखिए मैंने ये पेस्ट कर लिया हूँ सारे के सारे, ज़्यादा बारीक नहीं करनी है, मोटी मोटी रहनी चाहिए। तो देखिए इसको भी मैंने इसमें ऐड कर दिया हूँ। देखिए अभी इसमें ऐड करेंगे एक आधा चम्मच हल्दी और एक आधा चम्मच इसमें नमक ऐड कीजिए, एक आधा चम्मच इसमें मिर्ची पाउडर ऐड कीजिए। देखिए इस तरीके से इसको बढ़िया तरीके से मिला लीजिए। इस तरीके से इसको मिला लेनी है, काफ़ी सारा टेस्टी आएगा, टेस्टी टेस्टी इसमें नाश्ता बन के रहेगी। तो देखिए इसको अच्छा परफेक्ट तरीके से मिला लीजिए। अभी इसमें अपन ऊपर से थोड़ा मिंट लीफ इसमें ऐड करनी है। मिंट लीफ ऐड करने के बाद इसको अच्छा तरीके से फेंट लीजिए। इस तरीके से काफ़ी सारा टेस्टी बहुत ही नाश्ता बनेगी। देखिए मैंने चटनी बनाया हूँ, पीनट की चटनी, तो थोड़ा सा ग्रीन चिल्ली का साथ में स्पाइसी चटपटा वाली। तो देखिए इसको अच्छा तरीके से मैंने भून लिया हूँ। देखिए अब इसको पेस्ट कर लेते हैं। देखिए इसमें एक स्पून थोड़ा सा छोटा नमक जाएगी, इसमें पानी जाएगी। तो देखिए अभी इसमें अपन डोसा भी अच्छा तरीके से भीग चुके हैं। इसमें इतना ज़्यादा टेस्टी नाश्ता बनेगा कभी आप बना नहीं पाओगे। इसी तरीके से अपन सूजी और मैदे का नाश्ता बना सकते हैं। देखिए अभी इसमें थोड़ा सा ऊपर से बटर ऐड लगा दीजिए। तो देखिए इसको अच्छा तरीके से पका लीजिए। पकाने के बाद इसको क्या है पलटी कर दीजिए। तो बहुत ही अच्छा टेस्टी नाश्ता हमारा घर में बनके तैयार होती है। बहुत ही सारा टेस्टी नाश्ता बनती है इसका और हेल्दी food हेल्दी भी रहेगी। तो देखिए इसी तरीके से अपन नाश्ता बना लेते हैं। देखिए और एक बार इसमें ऐड करके बहुत ही सारा टेस्टी नाश्ता बनाने का सही तरीके घरों में इसी तरीक़ा से बना लीजिए। बहुत ही सारा टेस्टी रहेगी तो खाने में भी अच्छा रहेगी। तो देखते जाइए ये video को शुरू से लास्ट तक बगैर स्किप करे, क्योंकि स्किप करने के बाद बीच में कुछ भी फ्लेवर नहीं मालूम हो जाएगा। देखिए अपन का पल्ली चटनी भी हो चुकी है। इसमें थोड़ा सा तड़का लगा देते हैं, ड्राई चिल्ली और मस्टर्ड सीड करी पत्ता का तड़का लगा देते हैं। तड़का लगाने से बहुत ही सारा और टेस्टी बनेगी। देखिए इस तरीके से अपन का नाश्ता तैयार हो चुकी है। देखिए अपन का नाश्ता बनाने के लिए सबसे आसान और इजी और healthy nashta की रेसिपी इस तरीके से अपन बना लेते हैं। इतना सॉफ्ट हो गई। देखिए ये नाश्ता बहुत ही सारा टेस्टी रहेगी। अगर आपको ये video अच्छा लगा हुआ हमारा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। video में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you friends, next मिलते हैं नए।